Hi everyone, welcome to our YouTube channel keep it simple. आज के वीडियो में हम एक बार फिर से बात करेंगे Twitter की। तो अब ये कंफर्म हो गया है कि Elon Musk Twitter को 44 बिलियन यूएस डॉलर में बाय करेंगे। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई जो अभी Twitter का बोर्ड है और जो इनके सीईओ हैं Parag Agarwal, इनका क्या होगा और जिन लोगों को Twitter ने बैन कर रखा है जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप, क्या वो Twitter पे वापस आएंगे। तो इन सभी बातों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम अपने टॉपिक को समराइज करें तो Elon Musk, जिनको कि आप डेफिनेटली जानते होंगे, दुनिया के सबसे अमीर आदमी हैं। इनकी अगर ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के हिसाब से नेटवर्थ की बात की जाए तो 260 बिलियन यूएस डॉलर के आसपास आती है। और अगर इनके बिजनेसेस की बात की जाए तो इनके पास ऑलरेडी टेस्ला है जिसका कि मार्केट कैपिटलाइजेशन एक ट्रिलियन यूएस डॉलर से ज्यादा है। उसके अलावा स्पेस एक्स में इनकी ओनरशिप है जो कि जो स्पेस फ्लाइट्स है उनको ज्यादा अफोर्डेबल बनाती है। इसके अलावा इनकी इंफ्रा और टनल फर्म है द बोरिंग कंपनी, और न्यूरा लिंक में भी इनकी ओनरशिप है जो कि ब्रेन और कंप्यूटर को लिंक करने की कोशिश कर रही है। और अगर अभी तक Twitter को खरीदने की टाइमलाइन की बात की जाए तो 4 अप्रैल 2022 को इन्होंने पहली बार रिवील किया था कि इनके पास 9.2% हिस्सेदारी है Twitter की और जो इनको लार्जेस्ट शेयर होल्डर बनाता है Twitter में, और ये हिस्सेदारी इन्होंने ओपन मार्केट से Twitter के शेयर खरीद के की थी 2022 के शुरू के महीनों में। उसके बाद 5 अप्रैल को जो Twitter के सीईओ हैं Parag Agarwal, इंडियन ओरिजिन के, इन्होंने Elon Musk को Twitter के बोर्ड पे welcome किया था कि भाई आप आइए हमारे बोर्ड पे ज्वाइन कीजिए और आप एक ग्रेट वैल्यू होंगे इसके ऊपर। हालांकि 11 अप्रैल को अग्रवाल ने दोबारा बताया था कि 9 अप्रैल जो कि ज्वाइनिंग डेट थी Elon Musk के बोर्ड ज्वाइन करने की, उन्होंने डिसाइड किया है कि वो Twitter का बोर्ड ज्वाइन नहीं करेंगे। और इसके साथ साथ ये भी क्लियर हो गया था कि अगर कोई बोर्ड पे आता है तो उसकी जो मैक्सिमम कैप होती है शेयर होल्डिंग की वो 14.9% होती थी। तो अगर Elon Musk बोर्ड पे नहीं आ रहे तो ये 14.9% से भी ज्यादा Twitter में हिस्सा एक्वायर कर सकते थे। और अग्रवाल ने इसी दिन ये भी बोला था कि भाई आने वाले टाइम में आप डिस्ट्रैक्शंस भी देख सकते हैं कंपनी में। उसके बाद 14 अप्रैल को एक फाइलिंग में Elon Musk ने बोला था कि भाई ये चौवन पॉइंट दो डॉलर पर शेयर पे करना चाहते हैं Twitter को खरीदने के लिए इनके शेयर होल्डर्स को, जो भी आउटस्टैंडिंग शेयर्स हैं ये इस प्राइस पे खरीद सकते हैं। उस टाइम पे जो ये प्राइस था लगभग 20% ज्यादा था, 43 के आसपास Twitter का शेयर चल रहा था, तो ये 20% का प्रीमियम ऑफर कर रहे थे। और ओवरऑल इन्होंने जो उस टाइम पे वैल्यू लगाई थी वो लगाई थी 43 बिलियन यूएस डॉलर। उसके बाद हालांकि बोर्ड इस डील से खुश नहीं था, वो नहीं चाहता था कि हॉस्टाइल टेक ओवर करे Elon Musk Twitter का, तो उन्होंने Poison Pill डिफेंस Strategy भी अपनाई थी ताकि जो Elon Musk के लिए डील अनअट्रैक्टिव बनाई जाए। इस, इस टॉपिक पे मैंने एक वीडियो भी बनाया, आप उसे देख सकते हैं अगर आप इसको डिटेल में समझना चाहते हैं।
उसके बाद 21 अप्रैल को मस्क ने रिवील किया कि भाई उन्होंने ऑलरेडी 46.5 बिलियन की जो फाइनेंसिंग है Twitter को खरीदने के लिए वो अरेंज कर दी है। तो फाइनली बोर्ड ने अग्री किया है 25 अप्रैल को कि भाई आ, आप Twitter को खरीद सकते हैं और 44 बिलियन में ये डील अनाउंस कर दी गई है। और अगर आप शेयर देखेंगे तो एक अप्रैल के बाद Twitter का जो शेयर है लगभग 33 परसेंट बढ़ा है। तो इसके जो Twitter के शेयर होल्डर ने इस मूव को काफी पॉजिटिवली लिया है। कल भी इसके शेयर में काफी अच्छी मूवमेंट देखी गई है। और वहीं टेस्ला का शेयर जो है, जो जो कि दूसरी लिस्टेड कंपनी है Elon Musk की, वो पिछले एक महीने में 9 परसेंट गिरा है। और उसका रीजन है कि लोग घबरा रहे हैं कि भाई इसकी जो फाइनेंसिंग अरेंज करनी है Twitter को खरीदने की, उसके लिए शायद जो Elon Musk है वो टेस्ला के शेयर्स बेचेंगे और उससे जो पैसा आएगा उसे Twitter में खरीदेंगे। तो इस वजह से टेस्ला के शेयर में काफी गिरावट देखी जा रही है। हालाँकि Elon Musk ने जो अभी तक जो 46.5 बिलियन इन्होंने बोला है कि इकट्ठे किए हैं Twitter को खरीदने के लिए, इसमें से 13 बिलियन इन्होंने बोला है कि डेट फाइनेंसिंग इन्होंने सिक्योर किया है मॉर्गन स्टैनले और कुछ दूसरे बैंक से, और 12.5 बिलियन इनके जो टेस्ला के शेयर्स हैं 170 बिलियन के आसपास के, उसको प्लेज करके उसमें से कुछ शेयर को ये प्लेज करके लोन लेंगे 12.5 बिलियन, और 21 बिलियन इन्होंने बोला है कि अपनी तरफ से एडिशनल इक्विटी फाइनेंसिंग करेंगे। तो इस तरह से ये 46.5 बिलियन अरेंज करके Twitter को खरीदना चाहते हैं। तो इस कहानी में अगर लेटेस्ट डेवलपमेंट की बात की जाए तो पिछले काफी वीक से स्पेकुलेशन लग रही थी कि क्या जो Elon Musk है Twitter को खरीदेंगे नहीं खरीदेंगे, बोर्ड इससे खुश नहीं था, वो खरीदना चाह रहे थे, लेकिन फाइनली इस पे फुल स्टॉप लग गया है और ये अब फाइनल हो गया है कि Elon Musk Twitter को 44 बिलियन यूएस डॉलर में खरीदेंगे। तो इस अनाउंसमेंट के साथ काफी सारी चीजें क्लियर हो गई हैं, लेकिन काफी सारी चीजें अननोन भी हैं। तो सबसे पहले जो चीजें क्लियर हो गई हैं अगर हम उनकी बात करें तो प्राइस, आप सोच रहे होंगे कि भाई इनिशियली तो इन्होंने 43 बिलियन यूएस डॉलर बोला था और अब 44 बिलियन यूएस डॉलर हो गया है, तो क्या बोर्ड ने इनको अग्री करा लिया है ज्यादा पैसे पे करने के लिए? तो उसका आंसर है कि नहीं, ये ऑलरेडी जो इन्होंने चौवन रुपए चौवन डॉलर बीस सेंट का जो इन्होंने प्राइस ऑफर किया था उसी पे ये सभी आउटस्टैंडिंग शेयर खरीदेंगे, ये ऑल कैश डील होगी। तो जैसा कि 14 अप्रैल को Elon Musk ने बोला था उसी प्राइस पे ये Twitter को खरीद रहे हैं। तो अब ये 43 और 44 बिलियन का क्या चक्कर है? तो इसमें मोस्ट प्रोबेबली यही है कि जब इन्होंने इनिशियली आउटस्टैंडिंग शेयर्स काउंट किए होंगे तो उसमें कुछ एरर हुआ होगा, तो एक्सीडेंटली इन्होंने गलत शेयर काउंट किए होंगे। तो अब जब फाइनल शेयर को के हिसाब से प्राइस निकाला गया है तो ये लगभग 44 बिलियन आ रहा है, तो वो उसी प्राइस पे खरीद रहे हैं। It's just कि अब जो आउटस्टैंडिंग शेयर एक्चुअल के हिसाब से ये 44 बिलियन बनता है। फाइनेंसिंग की बात की जाए तो ये डील में बहुत बड़ा पैसा उधार लेकर के इस डील को कंप्लीट किया जाएगा। और उन्होंने जैसे कि Elon Musk ने बताया कि 25.5 बिलियन इन्होंने ऑलरेडी कमिट कर लिया है डेट और मार्जिन लोन फाइनेंसिंग के थ्रू। काफी सारे बैंक इसमें इन्वॉल्व हैं जो कि इनको पैसा उधार देंगे इस डील के लिए। और जब ये डील कंप्लीट हो जाएगी तो Twitter एक प्राइवेट कंपनी बन जाएगी, यानी कि इसको डीलिस्ट करा लिया जाएगा। तो ये आम शेयर होल्डर के लिए नहीं रहेगी, ये एक प्राइवेट कंपनी बन के रह जाएगी। तो Twitter को ओन कौन करेगा? तो ये तो ऑब्वियसली है कि Twitter को जो Twitter होगी वो होली ओन्ड बाय मस्क होगी। इसमें ज्यादातर जो शेयर होल्डिंग होगी मस्क की होगी, क्योंकि कोई भी को इन्वेस्टर का नाम नहीं दिया गया स्टेटमेंट में कि इसको कौन और खरीदेगा। हालाँकि अगर कोई शेयर होल्डर इसको ज्वाइन भी करता है तो वो माइनॉरिटी स्टेक होल्ड करेंगे, तो मेनली ये Elon Musk के द्वारा ओन की जाएगी। तो इस डील पे काम कौन कर रहा है? तो अगर हम Twitter की साइड से बात करें तो गोल्डमैन सैक, जेपी मॉर्गन इस पे काम कर रहे हैं, एलन एंड कंपनी को भी इस कैंप में ज्वाइन किया गया है। और अगर Elon Musk की साइड से बात की जाए तो बैंक ऑफ अमेरिका और बार्कलेज जो इनका मेन एडवाइजर है मॉर्गन स्टैनले, उसके साथ मिलकर के काम कर रहे हैं। तो इसके साथ साथ काफी सारी अननोन चीजें भी हैं जिनकी कि अभी क्लैरिटी नहीं है। जैसे कि मेन चीज ये है कि 25.5 बिलियन तो ये लोन लेकर के अरेंज कर लेंगे, लेकिन बाकी का जो 21 बिलियन का जो इन्होंने इक्विटी कमिटमेंट किया उसके लिए पैसा कहाँ से आएगा? तो आप सोच रहे होंगे कि भैया दुनिया के सबसे अमीर आदमी है, 260 बिलियन की वर्थ है, तो उसमें से ही ये खरीद लेंगे। तो ऐसा नहीं है, इनके पास अगर कैश की बात की जाए तो 3 बिलियन के आसपास ही बताया जाता है, तो बाकी का जो पैसा है इनका शेयर की फॉर्म में है ज्यादातर। तो तभी टेस्ला के जो शेयर होल्डर है नर्वस हैं कि भाई शायद ये टेस्ला के शेयर्स बेचेंगे और उस पैसे से Twitter को खरीदेंगे, और अगर ऐसा होता है तो टेस्ला का शेयर फर्दर गिर सकता है। हालाँकि स्पेसिफिकली 21 बिलियन कहाँ से अरेंज किया जाएगा इसकी अभी तक डिटेल नहीं दी गई है, लेकिन माना जा रहा है क्योंकि अब डील फ्रेंडली हो गई है, बोर्ड और Elon Musk सेम पेज पे आ चुके हैं, तो हो सकता है कि कुछ प्राइवेट इक्विटी फर्म इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए रेडी हो जाए। नॉर्मली जब अगर होस्टाइल transaction होती है जिसमें कि बोर्ड की मंजूरी के बिना कोई अगर टेक ओवर किया जाता है तो अब प्राइवेट इक्विटी फर्म अवॉइड करती है, बट इस केस में क्योंकि अब डील फ्रेंडली हो गई है तो वो इन्वॉल्व हो सकती है। लेकिन एक बहुत बड़ा अमाउंट है 21 बिलियन का, तो हो सकता है कि 4 से 5 जो प्राइवेट इक्विटी फर्म है आपस में मिलकर के, जिसको कि क्लब डील बोला जाता है, उस तरह से इसमें इन्वेस्ट करें। इसके अलावा कुछ जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं वो भी इवन जब Twitter डीलिस्ट हो जाता है, एक प्राइवेट कंपनी बन जाता है, तो उसमें अपनी शेयर होल्डिंग को रख सकते हैं। हालाँकि जब प्राइवेट यूजर्स कंपनी में अगर नॉर्मली देखा जाए तो 2000 से कम शेयर होल्डर होते हैं, तो यानी कि जो ज्यादातर रिटेल शेयर होल्डर होते हैं वो जब ये कंपनी डीलिस्ट हो जाएगी, बाय आउट ऑफर आएगा, तो बहुत सारे रिटेल शेयर होल्डर तो निकल जाएँगे, तो इसमें कुछ बड़े-बड़े शेयर होल्डर ही एग्जिस्टिंग जो है वो रह सकते हैं। जैसे कि इसमें एक बड़ा नाम है Jack Dorsey का, जो कि Twitter के फाउंडर थे, वो हो सकता है कि अगर Elon Musk के विजन में बिलीव रखते हैं तो वो अपनी एक बिलियन की जो शेयर होल्डिंग है रफली उसको रिटेन रख सकते हैं कंपनी के अंदर। तो ओवरऑल इससे लग रहा है कि ऐसा नहीं है कि ये टेस्ला के शेयर बेच करके ही इसमें इन्वेस्ट करेंगे, तो टेस्ला के शेयर होल्डर यहाँ पे थोड़ा सा रिलीव फील कर सकते हैं आ, आ, कि ये जो फंडिंग है ये दूसरे तरीकों से अरेंज करेंगे। इसके अलावा भी अगर बात की जाए तो इनकी जैसे बोरिंग कंपनी न्यूरालिंक में भी शेयर होल्डिंग है, हालांकि वो लिक्विड ज्यादा नहीं है तो उससे भी ज्यादा अरेंज करने की उम्मीद नहीं है। लेकिन इन सब के अलावा जो Elon Musk के पास 260 बिलियन इनके ब्लूमबर्ग बिलियन इंडेक्स के हिसाब से वेल्थ बताई जाती है, उसमें इनकी क्रिप्टो करेंसी की वैल्यू इंक्लूडेड नहीं है। लेकिन इन्होंने पास्ट में काफी बार रिवील किया है कि ये काफी सारी क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट करते हैं और जिस तरह से क्रिप्टो करेंसी भागी है तो हो सकता है कि काफी सारी फंडिंग है क्रिप्टो करेंसी से भी अरेंज करें। तो ये एक अननोन फैक्टर है, तो ये देखना होगा आने वाले वीक्स में कि ये 21 बिलियन कहां से अरेंज करते हैं। इसके अलावा अगर कुछ और अननोन फैक्टर्स की बात की जाए कि भाई अल्टीमेटली Twitter को रन कौन करेगा, जो इनके सीईओ है पराग Parag Agarwal, उनका क्या होगा, तो अभी के लिए जो इनके सीईओ है Parag Agarwal और जो इनके बोर्ड मेंबर है ब्रेट टेलर, उन्होंने बोला है कि अभी के लिए वो अपने रोल में बने रहेंगे। हालांकि Elon Musk ने पीछे काफी बार जो बोर्ड है, एग्जिस्टिंग बोर्ड है Twitter का, उसको लेकर के डिससेटिस्फेक्शन दिखाई है। उन्होंने बोला है कि भाई ये ढंग से काम नहीं करते और अगर Elon Musk Twitter को खरीदते हैं तो इनको जो आज की डेट में तीन मिलियन डॉलर के आसपास की सैलरी पे की जाती है वो बंद कर दी जाएगी और कंपनी के पैसे सेव किए जाएंगे। तो ये इंटरेस्टिंग होगा कि इसको अल्टीमेटली रन कौन करता है। लेकिन अभी Elon Musk की बात की जाए तो वो ऑलरेडी टेस्ला और स्पेस एक्स के सीईओ हैं, तो लगता नहीं है कि उनके पास इतना ज्यादा कैपेसिटी होगी कि वो एक और लीडरशिप रोल ले पाए। तो ये अभी एक अननोन फैक्टर बना हुआ है। इसके अलावा बात की जाए कि Twitter में क्या चेंजेस होंगे, तो जैसा कि Elon Musk हमेशा फ्री स्पीच के एब्सोल्यूटिस्ट रहे हैं कि वो चाहते हैं कि फ्री स्पीच को और प्रमोट किया जाए, जो भी इसमें मॉडरेटिंग की जाती है Twitter के द्वारा तो वो कम की जाए, तो हो सकता है कि फ्री स्पीच आप देखेंगे कि इसमें ज़्यादा अलाउ की जाएगी और कुछ लोग जिनको कि बैन कर दिया गया था जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप वगैरह, उनको वापस Twitter पे लाया जाए, उनका बैन हटाया जाए। इसके अलावा इन्होंने ये भी बोला है कि कंपनी का जो हेडक्वार्टर है उसको होमलेस शेल्टर में कन्वर्ट कर देंगे, पेड यूजर के लिए जो एड है उसको रिमूव कर देंगे, एडिट बटन लगा देंगे। तो आप मान के चलिए कि Twitter में बहुत ज्यादा रिवोल्यूशनरी चेंजेस हो सकते हैं आने वाले टाइम में। तो अब यहाँ से नेक्स्ट स्टेप क्या होंगे, तो पहले पहले तो अभी जो आ, कल अनाउंसमेंट आई है खरीदने की, इसकी जो और डिटेल है वो सामने आएंगी जब फॉर्म एट के सबमिट किया जाएगा Twitter के द्वारा, जो वहाँ का सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन यानी कि सेबी की तरह एक जो अथॉरिटी है वहाँ पे, उसके बाद पता लगेगा इसकी और डिटेल के बारे में। कंपनी के पास नॉर्मली तीन से चार दिन का टाइम होता है ये डिटेल सबमिट करने का, तो इस वीक के एंड तक उम्मीद है कि और डिटेल सामने आएंगी कि आगे क्या होने वाला है।
इसके अलावा थर्सडे को मॉर्निंग को Twitter ने अपने रिजल्ट भी अनाउंस करने हैं। हालाँकि उम्मीद नहीं है कि कोई कॉन्फ्रेंस कॉल करेगी कंपनी और इस डील के बारे में बात करेगी या फाइनेंशियल रिजल्ट के बारे में बात करेगी, बट एटलीस्ट पता लगेगा कि Twitter आज की डेट में कैसा कर रहा है जिस कंपनी को Elon Musk खरीदने वाले हैं। और इसके अलावा जो Elon Musk है उनको शेयर होल्डर वोट की भी जरूरत पड़ेगी और उसकी भी डेट अभी तक रिवील नहीं की गई है। और अब अगर बात की जाए कि भाई इस बारे में Parag Agarwal और दूसरे बोर्ड मेंबर का क्या कहना है, तो Parag Agarwal और जो ब्रेट टेलर जो Twitter के बोर्ड पे बैठते हैं, उन्होंने अभी के लिए बोला है कि जो Twitter है वो बिजनेस एज यूजुअल चलेगा इसमें, यानी कि जब तक ये डील कंप्लीट नहीं हो जाती तब तक जैसे चल रहा है वैसे ही कंपनी रन होगी। अग्रवाल अभी भी इनके सीईओ के पद पे रहेंगे और जब लेटर इन द ईयर ऐसा माना जा रहा है इनके हिसाब से कि छह महीने मिनिमम लगेंगे इस डील को कंप्लीट होने में, यानी कि 2022 के एंड तक ही जाके ये डील कंप्लीट होगी और तब तक बिजनेस एज यूजुअल चलेगा। उसके बाद क्या होगा अभी के लिए लगता है कि भाई इवन Parag Agarwal को भी नहीं पता है, वो भी डेफिनेटली नर्वस होंगे क्योंकि अभी उन्होंने कुछ टाइम पहले ही ये सीईओ का पद ज्वाइन किया है पिछले साल नवंबर में, तो I am sure कि वो नर्वस होंगे। लेकिन अभी के लिए उन्होंने अपने स्टाफ को बोला है कि भाई कोई जॉब कट नहीं किए जाएँगे अभी के लिए। और साथ साथ में जब उनसे पूछा गया कि कोई हायरिंग फ्रीज होगा तो उन्होंने कहा है कि कंपनी जब तक डील क्लोज नहीं हो जाती बिल्कुल बिजनेस एज यूजुअल चलेगा, यानी कि जो भी हायरिंग प्लान थे उसके साथ वो कंटिन्यू करेगी। लेकिन आने वाले चार दिन में जब फॉर्म एट के सबमिट किया जाएगा तो तभी पता लगेगा कि अल्टीमेटली कंपनी के साथ क्या होने वाला है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.